Hello student, I am Suman Ghosh, welcome to my channel the source of wisdom. देखो ये class8 का थर्ड चैप्टर है। हम लोग फर्स्ट और सेकंड चैप्टर ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए हैं एंड फर्स्ट और सेकंड चैप्टर का जो एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर है वो भी कंप्लीट कर लिए हैं। ये geography class8 का थर्ड चैप्टर है और ये थर्ड चैप्टर का मैं ऑलरेडी फर्स्ट वीडियो बनाया हूँ, ऑलरेडी फर्स्ट वीडियो बनाया हूँ। फर्स्ट वीडियो में बताया गया है Mineral और Power Resource का इंट्रोडक्शन पार्ट बताया गया है, Mineral किस जगह में मिलते हैं बताया गया है, टाइप्स ऑफ Mineral भी बताया हूँ। तो फर्स्ट वीडियो आप लोग पहले देखिए Mineral का, फिर सेकंड वीडियो देखिए, बहुत अच्छा होगा। और जिस जगह में देखो ये हाईलाइटर में लाइट कर दिया गया है, ये कॉपी में नोट करके रखिए, ये एग्जाम पर आने का बहुत चांस है। चलो स्टार्ट करते हैं ये सेकेंड पार्ट का वीडियो। और जो लोग इस चैनल को subscribe नहीं किए हो प्लीज़ subscribe कर देना, क्योंकि बाद में मैं जो कुछ वीडियो बनाऊंगा आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो distribution of mineral, mineral acquire in different type of rock. Mineral मिलते हैं बहुत टाइप का रॉक्स में, Mineral मिलते हैं बहुत टाइप का रॉक्स में। चलो इस जगह में हम लोग देख लेते हैं रॉक्स का टाइप्स क्या क्या है। आप लोग क्लास सेवेंथ में ऑलरेडी पढ़े हो, रॉक्स का तीन टाइप्स है, इग्नियस रॉक, मेटामॉर्फिक रॉक और सेडिमेंटरी रॉक। तो चलो मैं ये तीन रॉक के बारे में भी थोड़ा सा बता देता हूँ, आप लोग सुन लीजिए। देखो इग्नियस रॉक किसे बोलते हैं। देखो कुछ भी एक रॉक है, कुछ भी एक रॉक है और ये रॉक से जब लावा इंट्रूशन होता है, लावा इरप्शन होता है, लावा इरप्शन की वजह से ये लावा बाहर आ जाता है। अब देखो ये ब-, बाहर आने के बाद, ये बाहर आने के बाद ठंडा हो जाता है और ये इग्नियस इंट्रूशन या लावा इरप्शन की वजह से ये जो मैग्मा अंदर से बाहर निकलते हैं, बाहर निकलने के बाद जो रॉक फॉर्म करते हैं उसे बोलते हैं इग्नियस रॉक। अब देखो इग्नियस रॉक तो हो गया, ये इग्नियस रॉक से ही बनता है मेटामॉर्फिक रॉक। अब ये प्रेशर और हीट की वजह से, ये प्रेशर और हीट की वजह से क्या होता है, ये इग्नियस रॉक चेंज हो जाता है। प्रेशर और हीट की वजह से इग्नियस रॉक चेंज हो जाता है, प्रेशर और हीट की वजह से ये चेंज हो जाता है, तब बन जाता है मेटामॉर्फिक रॉक। ठीक है, तो देखो इग्नियस रॉक के साथ ही मेटामॉर्फिक रॉक का लिंक है, क्योंकि इग्नियस रॉक ही बन रही मेटामॉर्फिक रॉक में बदल रही है, प्रेशर और हीट की वजह से चेंजेस हो रही है, ये इग्नियस रॉक का, तब बन रही है मेटामॉर्फिक रॉक। अब देखो सेडिमेंटरी रॉक क्या है, जब ये यहाँ पर तो देखो मेटामॉर्फिक रॉक है, अब ये रॉक जब एयर के थ्रू और वाटर के थ्रू एक जगह से दूसरे जगह चले जाते हैं, एक जगह से दूसरे जगह चले जाते हैं और जमा होते हैं, जमा होते हैं, उसी जगह में बनते हैं सेडिमेंटरी रॉक, उसी जगह में बनते हैं सेडिमेंटरी रॉक। तो वार, वाटर और एयर के थ्रू जब ये मेटामॉर्फिक रॉक एक जगह से दूसरे जगह चले जाते हैं, मतलब रॉक एक जगह से दूसरे जगह चले जाकर जमा होते हैं, उसी जगह में जो रॉक बनते हैं उसी रॉक को बोलते हैं सेडिमेंटरी रॉक। That's clear.
अब देखो generally metallic mineral are found in igneous and metamorphic rock. अब देखो मेटलिक Mineral, मेटलिक Mineral मिलते हैं इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक में, मेटालिक Mineral मिलते हैं, मेटालिक Mineral मिलते हैं इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक में। और जैसे देखो iron ore in North Sweden, copper and nickel deposited in Ontario. अब देखो किस जगह में क्या क्या मिलते हैं। Iron ore in ओंटार, iron ore in North Sweden, iron ore मिलते हैं नॉर्थ स्वीडन में। Copper and nickel deposit in Ontario, ये मिलते हैं ओंटारियो और कनाडा में। कॉपर एंड निकेल मिलते हैं ओंटारियो और कनाडा में। अब देखो iron nickel, iron nickel chromite and platinum, platinum in South Africa. Iron nickel chromite and platinum कहाँ पर मिलते हैं? साउथ, साउथ अफ्रीका में। Are example of mineral found in igneous and metamorphic rock. तो एक बात देखो इस जगह में क्लियर है, जो मेटालिक रॉक है, जो मेटालिक है, सॉरी जो मेटालिक है Mineral है, उसी मेटालिक Mineral किस रॉक में पाए जाते हैं, ये भी एक क्वेश्चन हो सकता है। तो मेटालिक Mineral पाए जाते हैं इग्नियस और मेटामॉर्फिक, इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक में पाए जाते हैं मेटालिक Mineral. That's clear. देखो अब देखो सेडिमेंटरी रॉक में, sedimentary rock formation of plain and young fold mountain contain non metallic, non metallic पाए जाते हैं सेडिमेंटरी रॉक में, सेडिमेंटरी रॉक में पाए जाते हैं नॉन मेटालिक, और मेटालिक पाए जाते हैं इग्नियस और मेटामॉर्फिक में। मेटालिक पाए जाते हैं इग्नियस और मेटामॉर्फिक, और सेडिमेंटरी रॉक में मिलते हैं नॉन मेटालिक। अब देखो मिन limestone deposited of of Caucasus region of France. अब देखो कॉसिस रीजन ऑफ फ्रांस, ये फ्रांस का एक रीजन है, ये फ्रांस का एक रीजन है, ठीक है। कॉक्सास रीजन, कॉक्सास रीजन में पाए जाते हैं limestone. Manganese deposited of Georgia and Ukraine. अब देखो मैंगनीज डिपॉजिट किया जाता है जॉर्जिया और यूक्रेन में। Phosphate bed and Algeria are some example, और ये भी एग्जाम्पल है। Mineral fuel such as coal and petroleum are the found in sedimentary strata. देखो Mineral फ्यूल मिलते हैं, कोल और पेट्रोलियम कहाँ से मिलते हैं? सेडिमेंटरी रॉक से, सेडिमेंटरी रॉक से मिलते हैं कोल और पेट्रोलियम, कोल और पेट्रोलियम। अब देखो इस जगह में डिस्ट्रीब्यूशन डिस्कस किया गया है, किस जगह में, किस कंट्री में सब, सॉरी किस कंटिनेंट में सबसे ज़्यादा कौन सा Mineral है, इस जगह में डिस्कस किया गया है, सभी कंटिनेंट के बारे में डिस्कस किया गया है। चलो स्टार्ट करते हैं। अब देखो इधर डू you know वाला पार्ट एक बार देख लेते हैं। देखो You can always tell if a rock contain copper because then a rock looks blue in colour. जिस रॉक में, जिस रॉक में कॉपर ज़्यादा होते हैं उसी रॉक का कलर ब्लू होता है, मतलब ब्लू कलर का रॉक है मतलब कॉपर ज़्यादा है। एक बात समझ लो। अब देखो एशिया के बारे में क्या बता रही है, एशिया का किस किस जगह में Mineral ज़्यादा मिलते हैं और कौन सा Mineral मिलते हैं, ये हम लोगों का जानना बहुत ज़रूरी है। चलो देख लेते हैं। देखो China and India have large iron ore deposited. Asia continent का दो कंट्री चाइना और इंडिया, ये large iron ore, iron ore deposit किया जाता है चाइना और इंडिया में। देखो the continent producers more than half of the world tin. World का, वर्ल्ड का जो टीन है, वर्ल्ड का जो टीन है उसी का हाफ से भी ज़्यादा, आधा से भी ज़्यादा टीन मिलते हैं एशिया से, आधा से भी ज़्यादा मिलते हैं एशिया से। वर्ल्ड में, वर्ल्ड में जो टीन है उसी टीन, उसी टीन का, उसी टीन का एशिया में ही मिलते हैं फिफ्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा। अगर देखो ये डिवाइड कर दिया जाएगा तो ये एशिया का पार्ट है, यहाँ पर फिफ्टी परसेंट टीन है, यहाँ पर फिफ्टी परसेंट टीन है, और ये पूरा वर्ल्ड में, पूरा वर्ल्ड में, पूरा वर्ल्ड में मिलते हैं फिफ्टी परसेंट बस, ठीक है। आधा से भी ज़्यादा टीन मिलते हैं एशिया में। अब देख लेते हैं, चलो China, Malaysia and Indonesia are among the world leading tin producer. और उसमें से लीडिंग प्रोड्यूसर यानी कि ज़्यादा मिलते हैं किस जगह में, एशिया कंटिनेंट का, China, Malaysia, Indonesia and among the world. और इंडोनेशिया में, चाइना, मलेशिया, इंडोनेशिया में सबसे ज़्यादा टीन मिलते हैं या टीन प्रोड्यूसर है। China can lead production of, of lead, antimony and tungsten. China lead करते हैं, चाइना लीड करते हैं यानी कि ज़्यादा मिल, ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं किसका, लीड, एंटीमोनी और टंगस्टन का। Asia also, Asia also has deposit of manganese, bauxite, nickel, zinc and copper. Asia deposit करते हैं, एशिया डिपॉजिट करते हैं मैंगनीज, बॉक्साइट, निकेल, जिंक और कॉपर को। ये जो हाईलाइट करके रखा है ये सभी लोग बहुत अच्छे से पढ़ना, क्योंकि क्वेश्चन इसी जगह से पूछते हैं। अब देखो यूरोप में, एशिया का तो हो गया, एशिया, एशिया का फिफ्टी परसेंट यानी कि more than half, more than fifty percent tin प्रोड्यू-, टीन प्रोडक्शन होता है एशिया में। एशिया के बारे में ये इन्फॉर्मेशन सुन लो, फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा टीन प्रोडक्शन होता है एशिया में, ठीक है। अब देखो यूरोप के बारे में, Europe is the leading producer of iron ore. You-, Europe leading producer यानी कि यूरोप में सबसे ज़्यादा मिलते हैं iron ore in the world. World का लीडिंग प्रोड्यूसर है यूरोप, आयरन ओर का लीडिंग प्रोड्यूसर यूरोप है वर्ल्ड में, ठीक है। अब देखो mineral deposited of copper, lead, zinc, manganese and nickel are found in eastern Europe and European Russia. और देखो Mineral में copper, lead, zinc, manganese and nickel ये सब कुछ मिलते हैं ईस्टर्न यूरोप में और यूरोपियन रशिया में। यूरोपियन रशिया मतलब किस जगह को बता रही है, एक बार देख लो। यूरोपियन रशिया मतलब जो रशिया के साथ जुड़ा हुआ है, जो रशिया के साथ जुड़ा हुआ है उसी को बता रही है, ये वाला पार्ट को, ये वाला पार्ट को बता रही है यूरोपियन रशिया, ये बता रही है यूरोपियन रशिया, ठीक है। तो चलो इधर डू you know वाला पार्ट एक बार देख लो क्या लिखा है। Switzerland has, has no known mineral deposit in it. अब देखो स्विट्जरलैंड ऐसा एक जगह है जिस जगह में Mineral डिपॉजिट नहीं होता है। ये भी एक क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्विट्जरलैंड में Mineral डिपॉजिट नहीं होता है, नहीं होता है, ठीक है। अब देखो नॉर्थर्न अमेरिका के बारे में, नॉर्थर्न अमेरिका में किस जगह में क्या मिलते हैं, चलो देख लेते हैं नॉर्थर्न अमेरिका का। The mineral deposited in northern North America are located in three zone. North America को तीन जोन में डिवाइड किया गया, the Canadian region, Appalachian region and the mountain range of the west. ये तीन भाग में, तीन पार्ट में, तीन पार्ट में पहले डिवाइड किया गया, कनाडियन रीजन, एपालेशियन रीजन और mountain range of the west. अब देखो कनाडियन रीजन में क्या मिलते हैं, पहले तो नॉर्थ अमेरिका को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है। अब देखो कनाडियन रीजन में क्या मिलते हैं, एपालेशियन रीजन में और माउंटेन रेंज में क्या मिलते हैं, चलो देख लेते हैं। Iron ore, nickel, gold, uranium and copper are mined in the Canadian shield. Canadian region में मिलते हैं iron ore, nickel, gold, uranium and copper, ये मिलते हैं कनाडियन शील्ड में। Coal is the Appalachian region. Appalachian region में, एपालेशियन रीजन में क्या मिलते हैं, देखो एपालेशियन रीजन में मिलते हैं कोल, एपालेशियन रीजन में मिलते हैं कोल। अब देखो वेस्टर्न कॉर्डिलेट्स यानी कि the mountain range of the west में क्या मिलते हैं, देखो है vast deposit of copper, lead, zinc, gold and silver. ये वेस्टर्न रेंज ऑफ, ये जो पॉइंट है western range of the west, ये the mountain range of the west, इस जगह में मिलते हैं copper, lead, zinc, gold and silver मिलते हैं इस जगह में। अब देखो साउथ अमेरिका का देख लेते हैं, चलो साउथ अमेरिका का Brazil is the largest producer of high grade iron ore. High grade iron ore मिलते हैं ब्राजील में, इन द वर्ल्ड. वर्ल्ड का ये बहुत, ये भी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखो Brazil is the largest producer of high grade iron ore. High grade iron ore, बहुत अच्छा आयरन ओर मिलते हैं, बहुत अच्छा आयरन ओर मिलते हैं ब्राजील में, इन द वर्ल्ड. वर्ल्ड का सबसे अच्छा आयरन ओर मिलते हैं ब्राजील में। Chile and Peru are leading producer, producer of copper. अब देखो साउथ अमेरिका का, साउथ अमेरिका का चिली और पेरू है, चिली और पेरू लीडिंग प्रोड्यूसर है कॉपर का, कॉपर का लीडिंग प्रोड्यूसर है चिली और पेरू। अब देखो Brazil and Bolivia are among the world largest producer of tin. Brazil और बोलीविया में टीन सबसे ज़्यादा मिलते हैं, टीन सबसे ज़्यादा मिलते हैं।
और ये सब कुछ छोड़ के कुछ और भी है। देखो South America also has the largest deposited gold, silver, zinc, chromium, manganese, bauxite, mica, platinum, asbestos and diamond. और साउथ अमेरिका में और भी बहुत कुछ मिलते हैं। देखो gold, silver, zinc, chromium, manganese, bauxite, mica, platinum, asbestos and diamond, ये सब कुछ भी मिलते हैं। अब देखो mineral oil are found in Venezuela. Mineral oil मिलते हैं किस जगह में? Venezuela, Argentina, Chile, Peru and Colombia में मिलते हैं। अब देखो डू you know वाला पार्ट एक बार देख लेते हैं इस साइड में। चलो, a green diamond is the rarest diamond. ये ग्रीन कलर, ग्रीन कलर का डायमंड ये रेयर मिलते हैं, ये रेयर मिलते हैं। ये किस जगह में मिलते हैं चलो एक बार देख लेते हैं। The oldest rock in the world Western Australia में, जो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में मिलते हैं ये ग्रीन डायमंड, ये एक रेयर है, ये एक रेयर Mineral है, ठीक है। अब देखो Africa, Africa, Africa is rich in mineral resource. ये बहुत बार क्वेश्चन पूछे एग्जाम पर और पूछने का चांस भी है। देखो अफ्रीका एक rich mineral resource producer continent है। Africa is the rich mineral resources, ठीक है। It is the world largest producer of diamond, gold and platinum. ये वर्ल्ड में लार्जेस्ट ये प्रोड्यूसर है gold, diamond, gold and platinum का। South Africa, Zimbabwe and Zaire produce a large production, large portion of the world gold. World का जो, वर्ल्ड का जो गोल्ड प्रोडक्शन होता है जिम्बाब्वे, जैरी और जिम्बाब्वे और जैरी में, साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे और जैरी में सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है गोल्ड। अब देखो the other mineral found in Africa. Africa का कुछ अदर Mineral के बारे में भी डिस्कस किया गया है। अफ्रीका का कुछ अदर Mineral के बारे में डिस्कस किया गया है। The other mineral found in Africa are copper, iron ore, chromium, uranium, cobalt and bauxite. और अदर Mineral में से क्या क्या मिलते हैं चलो देख लेते हैं। Iron ore, chromium, uranium, cobalt and bauxite. Oil is found in Nigeria. Oil found की फाउंड होता है यानी कि मिलते हैं नाइजीरिया, लीबिया और एंगोला में। ऑयल मिलते हैं नाइजीरिया, लीबिया और एंगोला में। अब देखो ऑस्ट्रेलिया के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। चलो, Australia is the largest producer of bauxite in the world. Australia world का एक largest producer, producer Australia largest producer यानी कि ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं। क्या प्रोड्यूस करता है? बॉक्साइट। वर्ल्ड में सब, वर्ल्ड में ज़्यादा बॉक्साइट प्रोड्यूस करते हैं Australia. It is a leading producer of gold और और लीड करते हैं क्या क्या देखो, gold, diamond, iron ore, tin and nickel. It is also rich in copper. इसमें क्या क्या है देखो, copper, lead, zinc and manganese. कालगो, Kalgoorlie, Kalgoorlie and Coolgardie and Coolgardie areas of Western Australia have the largest deposit of gold. और किस रीजन में गोल्ड ज़्यादा मिलते हैं? Kalgoorlie and Coolgardie. Kalgoorlie and Cool, Coolgardie में ज़्यादा मिलते हैं गोल्ड।
अब देखो एंटार्क्टिका के बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। चलो, the geology of Antarctica is significant, well known to predict to existence variety mineral deposit. अब देखो एंटार्क्टिका में भी बहुत सारा Mineral का डिपॉजिट होता है। Significant size deposited coal in, in trans Antarctic mountain. अब देखो कोल प्रोड्यूस मतलब कोल मिलते हैं trans trans Antarctic mountain and iron मिलते हैं iron near the Prince Charles mountain. तो देखो कोल मिलते हैं ट्रांस अंटार्कटिक माउंटेन, ये याद रखना, और प्रिंस, प्रिंस चार्ल्स माउंटेन में क्या मिलते हैं, कोल मिलते हैं। देखो of East Antarctic in the forecasted iron ore gold silver and oil are also present in commercial quantity. और उसी जगह में और भी मिलते हैं आयरन और गोल्ड सिल्वर एंड ऑयल भी मिलते हैं अंटार्कटिका का रीजन में। अब देखो वर्ल्ड का तो कॉन्टिनेंट का तो बात हो गया, अब हम लोगों को जानना जरूरी है डिस्ट्रीब्यूशन इन इंडिया। इंडिया का डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में भी हम लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। देखो वीडियो थोड़ा ज़्यादा हो रही, मतलब बड़ा हो रही है, लेकिन एक वीडियो ऑलरेडी बनाया हो और इस चैप्टर का तो और दस तो वीडियो नहीं बना सकता हूँ ना, तो देखो ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इंडिया भी कंप्लीट कर देते हैं। चलो ठीक है, देखो इंडिया के, इंडिया का किस स्टेट में क्या-क्या Mineral मिलते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी हम लोगों का जानना बहुत ज़रूरी है। चलो देख लेते हैं, ठीक है। तो देखो आयरन, आयरन किस जगह में ज़्यादा मिलते हैं? देखो iron, India has deposited of high grade iron ore, high grade iron ore. The mineral is found mainly in Jharkhand, ये फाउंड होता है झारखंड में। उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गोवा, महाराष्ट्र एंड कर्नाटक में भी आयरन प्रोड्यूस होता है। अब देखो bauxite, major bauxite producing area Jharkhand, Jharkhand में बॉक्साइट भी ज़्यादा मिलते हैं झारखंड में। और झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और तमिलनाडु में बॉक्साइट मिलते हैं। अब देखो mica, mica, mica depict mainly occur in Jharkhand. My, mica मिलते हैं झारखंड, बिहार, आंध्र प्रदेश एंड राजस्थान। राजस्थान में मिलता है। India is the largest producer and exporter mica in the world. World में इंडिया सबसे ज़्यादा माइका एक्सपोर्ट करता है, यानी कि दूसरे कंट्री में भेजते हैं। इंडिया ऐसा एक कंट्री है जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है माइका का, जो दूसरे कंट्री में भेजते भी है, एक्सपोर्टर भी है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर एंड एक्सपोर्टर भी है और माइका इन द वर्ल्ड में, वर्ल्ड में, ठीक है। अब देखो copper, it is mainly produced in Rajasthan, Madhya Pradesh, Jharkhand, Karnataka and Andhra, Andhra Pradesh. Copper मिलते हैं राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश में। अब देखो मैंगनीज देख लेते हैं। India's manganese deposit, deposit lie in Maharashtra, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Orissa, Karnataka and Andhra Pradesh, ये मैंगनीज मिलते हैं। अब देखो लाइमस्टोन देख रहे थे। Limestone, major limestone producing state in the India Bihar, Jharkhand, Orissa, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Rajasthan, Gujarat and Tamil Nadu.
में मिलते हैं, लाइमस्टोन मिलते हैं। ये एक आप लोग एक काम कर लीजिए, ये आप लोग एक इंडिया का मैप बनाकर एक इंडिया का मैप बना लीजिए और उसी मैप में किस जगह में क्या-क्या मिलते हैं उसी जगह को टिक कर लीजिए। ये आप लोगों का होमवर्क भी है और ये बहुत आसानी से याद रहेगा। इंडिया का एक मैप ले लीजिए और उसी मैप में किस किस जगह में क्या-क्या है उसी को लिख लीजिए, ठीक है। उसी स्टेट के ऊपर लिखिए, जैसे देखो यहाँ पर झारखंड है तो लिख देना कॉपर, लाइमस्टोन, क्या-क्या मिलते हैं झारखंड में लिख दो, तो बहुत अच्छे से याद हो जाएगा, ठीक है। आप देखो गोल्ड के बारे में डिस्कस करते हो, गोल्ड किस जगह में, किस स्टेट में ज़्यादा मिलते हैं, कोलार इन कर्नाटक गोल्ड मिलते हैं कर्नाटक का, कोलार गोल्ड फील्ड तो नाम सुने ही हो, ठीक है। Kolar in Karnataka deposited of gold in India. This mines are among the depict in the world which makes mining in in mining this ore a very expensive process. अब देखो कोलार गोल्ड फील्ड जो कर्नाटका में है वो बहुत उसी जगह से गोल्ड प्रोड्यूस होता है, यानी कि गोल्ड मिलता है उसी जगह से, ठीक है। अब देखो salt, it is obtained from sea, ये तो सी से कलेक्ट किया जाती है, तो पता ही है आप लोगों को, लेक्स एंड रॉक्स, लेक्स और रॉक्स से कलेक्ट किया जाता है salt. India is one of the world leading producer and exporter of salt. India world का, वर्ल्ड का producer and exporter and largest exporter है सॉल्ट का। अब देखो यूजेस ऑफ Mineral, Mineral का यूजेस के बारे में हम लोग जान लेते हैं। देखो Mineral हार्ड है, बहुत हार्ड है, तो इससे क्या बनाया जाता है, देखो वेरियस स्टाइल ऑफ ज्वेलरी, बहुत ज्वेलरी भी बनाया जाता है इससे, ठीक है। Copper is another metal used in everything form of coin and pipe. Copper से क्या बनाए जाते हैं, कॉइन और pipe. Silicon used in computer industry obtained from quartz. अब देखो सिलिकॉन यूज किया जाता है कंप्यूटर इंडस्ट्रीज में, कंप्यूटर इंडस्ट्रीज में। एल्यूमिनियम ऑब्टेन्ड फ्रॉम इट्स और bauxite is used automobile and aeroplane and bottling industry, building and even kitchen cookware. अब देखो एल्यूमिनियम यूज़ किया जाता है, एल्यूमिनियम यूज़ किया जाता है, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम भी यूज़ किया जाता है और बॉक्साइट, देखो एल्यूमिनियम भी यूज़ किया जाता है और बॉक्साइट यूज़ किया जाता है किस जगह में, ऑटोमोबाइल में, एरोप्लेन में, बॉटलिंग इंडस्ट्री में, बिल्डिंग में, किचन कुकवेयर में। देखो एल्यूमिनियम का बहुत, किचन का बहुत, अ, बर्तन बनाते हैं एल्यूमिनियम का, ठीक है, और बॉक्साइट भी यूज़ किया जाता है। आप देखो कंजर्वेशन ऑफ Mineral, ये संरक्षण करना बहुत ज़रूरी है, Mineral को संरक्षण करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये बाद में नहीं तो ख़त्म हो जाएगा इस कारण के लिए, ठीक है। अब देखो Mineral और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स, Mineral एक नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स है, आप लोगों को पता है जो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स है वो नेचुरल नहीं है, वो नेचुरल नहीं है।
ठीक है, यानी कि नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स वही है जो यूज़ करने के बाद ख़त्म हो जाएगा, जो यूज़ करने के बाद ख़त्म हो जाएगा वही है non renewable resource. It takes thousand of years of the formation and concentration of minerals. और ये बनने के लिए, ख़त्म होने के बाद दोबारा बनने के लिए कितना टाइम लगता है? थाउजेंड ऑफ ईयर, थाउजेंड यानी कि हज़ारों साल लग जाता है, हज़ारों साल लग जाता है फिर से बनने के लिए। The rate of formation is much smaller than the rate of which humans consume this mineral. अब देखो ह्यूमन Mineral यूज़ करते हैं, ह्यूमन Mineral को यूज़ करते हैं, लेकिन किसी ने संरक्षण के बारे में नहीं सोचते हैं कि ये बनने के लिए कितना टाइम लगता है। और ये देखो ये बनने के लिए ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन यूज़ करने के लिए और ह्यूमन मतलब अपने से ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, अब देखो ये क्या करना चाहिए हम लोगों को, रिसाइकलिंग के थ्रू, रिसाइकलिंग के थ्रू ये कंजर्व करना चाहिए Mineral को। जैसे देखो रिड्यूस यानी कि कम यूज़ करना होगा, फिर से रिसाइकिल करना होगा, रीयूज़ करना होगा यानी कि दोबारा यूज़ करना होगा, दोबारा यूज़ करना होगा। ठीक है, चलो वीडियो अगर अच्छा लगेगा तो इस चैनल को subscribe जरूर कर देना। Thank you.